नमस्कार दोस्तों पुनह उपस्थेधू मैं आप सभी की सेवा में आप सभी के लिए आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों केशर के बेनिफिर्ट्स जी हां केशर के गुन, केशर जीसे सैफ्रोन भी बोलते हैं दोस्तों इसके अनेक फायदे और health benefits हैं जो कि हमारे स्वास्त के लिए काफी लाबकारी हैं जैसे कि आपने सुना ही होगा दूद और केसर के काफी फायदे होते हैं जिसके कारण इसे सदियों से उपयोग में लाया जाता रहा है जो आज मैं आपके साथ कुछ useful tips और benefits details share करने जा रहा वो शायद आप जानती भी होंगे पहले से पर सही से इस्तेमाल नहीं कर पा रहे होंगे केशर और दूद को सही मातरा में मिला कर पेश्ट बना लें और सप्ताह में दो दिन अपने चेहरे पर लगाएं इससे चेहरे पे निखार आता है और रंग थोड़ा गोरा भी होता है स्कीन में रौनक पाने के लिए एक बटा दो टेबल स्पून केशर और पांच टेबल स्पून मिल्क लेकर दस मिनट तक मिला कर छोड़ दें इसके बाद चेहरे पर तीस मिनट लगा कर ठंडे पाने से धोलें इसको विक में दो बार दोहराएं दोस्तो अगर आपको सरदर् से जल्द ही रहत मिल जाएगी केशर को खाद्य वियंजनों में शामिल करने से वियंजनों के स्वाद में चार चांद लग जाते हैं दोस्तों खीर बिर्यानी या मिठाई में इसका इस्तेमाल होता है केशर को दूद के साथ इस्तेमाल से शरीर की तककत बढ़ती है केशर के नियमित से वं से कीडनी और लीवर की विमारियां भी दूर होती हैं दोस्तों केशर को किसी भी चीज़ से लगातार सेवन करने से p menu अच्छा रहता हैं अगर आप केशर को दूध या चाहे में उपयोग करते हैं तो आप ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रख सकते हैं केशर के इस्तिमाल से कामोतेजना को बढ़ाने के लिए केशर का उपयोग पूर्वकाल से किया जाता रहा है दोस्तों यह एक प्राकृतिक कामोतेजक पदार्थ है यह आपके हार्मोन को उतेजित करने तथा स्वस्त सेक्स को बढ़ावाद देने का कारे करता है इसका उपयोग दूध में डालकर सबसे ज़्यादा किया जाता है जिहां दोस्तों दूध में डालने के बाद इसे जब दूध में मिलाकर पिया जाता है तो इसकी शक्ति बढ़ जाती है दोस्तों आपकी बोड़ी की शक्ति बढ़ जाती है और अगर आप हिश्ट पुष्ट हैं तो सुभाविक सी बात है आपके अंदर का मुक्तेजना भरी हो केशर में परियाप्त मात्रा में बिटामिन ए बिटामिन सी और फॉलिक एसीड होता है जो कि हमारे शरीर के लिए लाबकारी है बालों को जढ़ने से रूपता है केशर जी हां इसके लिए आप केशर को नारियल तेल में मिलाकर 10-15 मिनट्स तक मसाज करें ऐसा करने से नहीं के तो आज इस प्रकार से हमारा टॉपिक रहा केशर के फायदे अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों एक और नई और शदी लेकर के एक और नया टॉपिक लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों